नमस्कार आप देखरें इंडिया टीवी आपकी साथ मैं हूँ मिनाक्षी जोशी और अब बात करेंगे बार बारिश की आफ़त की जी हाँ असमानी आफ़त के अटैक से देश में हाहाकार मचा है आधे इंदुस्तान पर जल अटैक से बार का संकट मनरा रहा है गुजरात महराश्र में अगले दो दिन बहुत एहम है तीस बारिश की चलते कई इलाके दरिया में तब्दील हो गए है महराश्र के अलग-अलग जिरो में बारिश का रेज और ओरेंच अलर्ट जारे किया गया है ठाड़े और पालगर में भारी बारिश की चलते धाइसों से अधिक कब फैमिली यहां से शिफ्ट की जा चुकी है स्कूल और कॉलेजिस बंद हो चुके हैं गुजरात में भी हालात विक्राल हैं गुजरात के च्छी जिलुमी भारी बारिश की सर्कूमार दर्या बेहता है जुनागर गिर्फोमनात राजकोट सुरत में हालात बेकाबू होते जा रही है दीश के आज अलग-अलग शेहरों की तस्वीर हम आपको दिखाते है आस्वानी आफट ने जिन्दगी की रफटार पर ब्रेक लगा दिया है मैदानी इलाकों में सेलाप का डेंचर प्रहार तबाही मचा रहा है तो पहाडों में लैंड स्लाइड से हालात बिगड़ते जा रही है जून से जारी तबाही जुलाई में भी कहर बर पा रही है ऐसे भी आप लोग हाथ जोड़कर भगवान से रहम की गुहार लगा रही है गुज्रात में बारिश से बहुत बुरा हाल है तस्वीर एक चच की मानचवी आलाके की है यहां तीस बारिश के चलती सड़क पर दर्या ए सेलाप का पाणी दुकानों के बाहर तीस धार में बह रहा है बारिश की तीस धार में सड़क पर खड़ी फड़की एक तिंके कि तरह दख़ गई पानी का प्रहार इतना तीस था कि लोगों की पकड़ने के बावजूद स्कूटी रोकने में एक खास से दिक्कते आई ये में मार्केट के बाहर के तस्वीर आप देख रहे हैं ये दोनों तरफ फड़के दाए बाए आप दुकाने देख रहे हैं दुकानों के बाहर लोग अपने स्कूटी खड़ी करते हैं पाक कर देते हैं गारियों को लेकिन उन्हीं क्या पता था कि पानी की रफ्तार पानी का वीग इतना तीस होगा कि स्कूटी बह जाएगी अब आप देखें इंसान तो इंसान जानवर तो उनसे ज़्यादा बेहाल है परिशान है एक गाई चपेच में आ गई किसी तरीके से लोगों ने उसे रेस्क्यू किया आप देखें किस तरीके से सींग पकड़ कर उसे लोगों ने मिलकर खीचा तीस ठार में सब कुछ बहता हुआ जहां नसर आ रहा है तो वहीं लोगों की इंसानियत भी सामने आ रही है किस तरीके से इस जानवर को बचाया गया सेनाब में एक गाई फस कई थी वो बह जाती उसकी जान पर संकच था लेकिन देखें पहले दो लोगों ने और फिर चार लोगों ने मिलकर एक साथ इस गाई की मदद की और इस सेनाब से इस गाई को बहर निकाला आए अब तफ्वीर आपको दिखाती हूं गुजरात के द्वारका की यहाँ पर तीस बारिश के वज़े से सीडियों पर जढ़ना बहने लगा जी हां सडकों पर इतना पानी भरा हुआ है कि रिहायशी इलाकों में बने हुए यह जो स्टेर केस है जो सीडिया आप देख र यह एक और तफ्वीर द्वारका की देखिए गारियां फस गई हैं लोगों के सामने कोई विकल्प नहीं हैं गारी को धक्का मार कर इस सेलाब के बीच से गारी को निकालना पड़ रहा है लोगों के घुटनों से उपर तक का पानी जा चुका है बस पानी में डूबी हुई नज़र आ रही थी आपने देखा बगल में ही एक बस भी खड़ी हुई है कार को देखिए चलिए कार किसी तरीके से सेलाब के बीच में से निकल वरूर रही है लेकिन कब तक इसका इंजन साथ देगा ये एक बड़ा सवाल है अब एक वैन की तफ़ीर आप देखिए द्वारका की ही वैन की तफ़ीर वैन बंद हो चुकी है अब लोग धका दे रहे हैं तो किसी तरीकी से ड्राइवर इस सेलाब के बीच से गारी को बहार निकाल रहा है गुजरात में बारिश से छे जिले इस वक तबाही के मार जेल रहे हैं जुनागर में हालात खराब नसरा रहे हैं यहां नैशनल हाईवे पर सेलाब है बारिश के बाद जल अटैक ने जिन्दगी के रफ़तार पर ब्रेक लगा दिया है जगे जगे सडकों पर आपको दरिया दिखाए देगा